मैं हुआ अबित हुस्साइन शेक आपका खेर मक्दम फोर टीवी निउस करनाड़क एक्सप्रेस में अच्छे बरताओं के चलते गुलबरगा जेल से 18 कैदी रिहा गुलबरगा जेल से 18 कैदियों को अच्छे बरताओं और चाल चलन के चलते रिहा किया गया है जेल सुप्रेटेंडेंट बियस रमेश ने बताया के पिछले 14 सालों से ज्यादा इन कैदियों ने जेल में बिताने पड़े आखिर में इन कईदियों को रियाही की सर्टिफिकेट देकर समाज में अच्छा नागरी का फर्ज निभा कर दूसरों के लिए प्रेरना बनने की सला दी गई वरना जिंदगी के अनमोल पल एक गलती की वज़े से सलाकों के पीचे गुजारनी पड़ सकती है के पीची परसनेलेटी टेस्ट स्कोर में कटोती असावीदानिक है अट्रा फेबरवरी सरकार ने डिक्टेटर का मुझाहरा करते हुए बगएर किसी सलाव मशुवरे के परसनेलेटी टेस्ट स्कोर को घटा कर 25 नमराद कम कर दिये गए हैं इससे रिटन टेस्ट और परसने लाख है कहा सिद्रामया ने सरकारी स्पैसले को वापस लेकर यूपी असी मॉडल पर रिटन एक्जाम का 12.5 फीसद मुकरर करके परसनालेटी टेस्ट लेना चाहिए सिद्रामया ने सियम को खत लिखकर भी इस नोटिफिकेशन को वापस लेने की दरखास्त की है इवियम मशीन हैक होने की आशंका जताई जी परमेश्वर ने तुमकुरों में मीडिया से बात करते हुए जी परमेश्वर ने बताया के देश में सामान्य नागरी की जिंदगी परेशानियों में गुजर रही है बेरोजगारी आम हो गई है आइसे में पांच राज्वों के चुनाओं में बीजेपी का जीत कराना शक पड़ा करता है हमें इसका पता लगानी की जरूरत है अब भी मुझे एवियम मशीन पर शक है बीजेपी ने एवियम को हैक करके इसका फायदा लिया है कहा जी परमेश्वर ने मायक प्रसिद जोतिशी हूँ सिर्फ तीन दिन में तुमारी परेशानी धूर कर दूंगा राइचूरु जिल्ला सिंदनूर निवासी बस्वराज दुरगपा ने प्रसिद जोतिशी का नाटक रचकर बेलगाम में एक मासू महला से सत्तर हजार रुपिये लूट लिये महल ने बताया कि इस ढूंगी बाबा ने मेरे बेटे की सिहत को बहतर करने की भविशवानी करके कहा था कि सिर्फ तीन दिन में तुमारे बेटे को आराम कर दूंगा ये कहकर सत्तर हजार रुपिये ले गया मगर तीन दिन बाद ऐसा कुछ नहीं हुआ तो महला ने फोन किया इ पैक लिश्ट में रख दिया महला ने बेलगाम सी एन पॉलिस थाने में इस मामले की शिकायत की जिस पर पॉलिस फोन नंबर के आदार पर ढूंगी बाबा को गिरफतार कर लिया और इसके अकॉंट से चार लाग रुपिये भी जब किये हैं पॉलिस ने छे साल बाद गुमशुदा बेटा मिला अपनी मा को यलहंका तालू का सिंगन आयकन हली निवासी पारवतमा का बेटा भरत 2016 में यलहंका के तरकारी बाजार में गुम हो गया था जिसकी शिकायत यलहंका पॉलिस थाने में की गई थी पॉलिस ने पुनरवास केंदर और राज्य महला एवं बाल कल्यारी विभाग को इस मामले को लेकर सूचित किया था आखिर कार्य यलहंका पॉलिस थाना के इनस्पेक्टर सत्य नारायन और इनकी टीम ने छे साल बाद आदार कार्ड को मैच करके बिछडे हुए बेटे को मा से मिलाकर अपना करता हुए निबाया है कि अगेजमेंट का रिकरम को जाने वाली ट्रैक्टर पटी चैर की मौद कहीं घायल को पल जिला कंकेरी के नवली ग्राम में एंगेजमेंट कारेकरम को जाते समय राइस टेकनोलोजी पार्क के करिब ट्रैक्टर के पलटने से करटगी 85 साला यमनूरपपा और 50 साला अंबम्मा की मोक्य वार्दात पर ही मौत हो गई संसद में जेडियस सदस्यों का धरना परदर्शन जेडियस सदस्यों ने हातियों के हमले का प्रस्ताओ देकर हातियों के हमलों से होने वाले नुकसानात को लेकर धरना दिया सदन में विदान सबा के शुने काल में जेडियस शाशक लिंगेश ने कहा के बेलूर के जंगल में दो लोगों की मौत हुई, लोग यूही मरते जा रहे हैं, लोगों की हिफाज़त करो या इनको जहर दे दो, यहां हातियों के लिए कोई कॉरीडर नहीं बनाया गया है, और नहीं किसी तरहां हिफाज़त के, कोई इंतेजामात, कौफी, धान, केला, सब फसले हातियों की वज कांग्रेस का जहांज डूब रहा है, इस्तिफ़ा देने की बात कही, सियम इबराहीम ने, सियम इबराहीम ने, AICC अद्धिक्ष, सोनिया गांदी, KPCC, डिके, शुकुमार और सिद्रामया को इस्तिफ़ा का लेटर भेजनी की बात करते हुए, राज्य में सियासी हालात के मद्य नजर और सौब इमान के कारण इस्तिफ़ा देने का फैसला लेना पड़ा कहा, सियम इबराहीम ने, कांग्रेस में सौब इमान को बरकरार रखना मुश्किल है, अब कांग्रेस का जहांज डूब रहा है, कहा, सियम इबराहीम ने, इलेक्ट्रिक शौक लगने से मा और बेटे की मौत, कल गुलबरगा यतियुँ खाना एरिया में इलेक्ट्रिक शौक लगने से मा और बेटे की मौत हो गई, मिर्तकों की शनागत शाहिन बेगम और सोहल खान के नाम से की गई है बताया जा रहा है कि कल बारिश होने से कपड़े सुखाने के लिए लगाए तार को छूने से ये घटना घटी है जिसमें हाई वोल्ट करेंट दोड रहा था ये मामला स्टेशन बाजार पुलिस थाने में ह वाहे दर्ज सेव डेमोकरसी लोकतंतर बचाओ या ममसी ने दिया आवास देश के मवजूदा खालात नफरतों का माहूल भाई चारा को नुकसान पहुंचाने की साजिशन देश की एकता और अखंड़ता को तोडने का काम देश के सवविदान का अपमान लोकतंतर को पामाल करने जैसे अहम मुद्दों पर मौलाना सेद मौम्मद तन्वीर पिरा हाश्मी की कियादत में तहफूज जमूरियत उन्वान से जलसे का नकाद किया गया है जिसमें मौंबई के मशहूर मौकिर प्रोपेसर पुनियानी बाहिसियत महमाने खुसूसी इस जलसे में मौजूदा हालात पर खिताफ करेंगे इसके अलावा मौम्मद कनी डॉक्टर बस्वालिंग स्वामी जी महांत तिर्थ शिरूर मुफ्ति अफ्तेकार अहमद कास्मी फादर मैचैंडो वगरा रहेंगे मौजूद इस जलसे में तमाम अजाहिब के लोगों को बड़ी तैदाद में शिर्कत की गुजारिश की है जलसे के सदर मौलाना सेद महमद तर्मी पिरां हाश्मी और एममसी के जिम्मेदारों ने और खबरों के लिए देखते रहें फॉर टीवी निउस करनाटक एकस्प्रेस